दोस्तों, राहुल गांधी को सूरत कोर्ट ने दोषी करार दिया है। जी हाँ, राहुल गांधी को कोर्ट की तरफ से सजा भी सुनाई गई है। कोर्ट ने उन्हें दो साल की सजा सुनाई है। हालाँकि मामले में खबर आ रही है कि बेल भी मिल गई है। मामला मोदी जी के सरनेम से जुड़ा है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर आरोप है कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सरनेम पर विवादित टिप्पणी की थी, जिससे पूरे मोदी समाज को ठेस पहुँचा है। पूरा मामला क्या है इस खबर में आपको हम बताएँगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. 2019 में, जी हाँ दोस्तों, साल 2019 में कर्नाटक के कोलार में कांग्रेस की रैली हुई थी। आरोप है कि उस रैली में कांग्रेस के नेता और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने सरनेम पर टिप्पणी की थी। ये जो सरनेम है ये मोदी सरनेम से जुड़ा टिप्पणी थी। राहुल गांधी ने कहा था कि नीरव मोदी, ललित मोदी, नरेंद्र मोदी का सरनेम कॉमन क्यों है, सभी चोरों का सरनेम मोदी ही क्यों होता है, ये राहुल गांधी ने आ, कहा था दोस्तों। अब राहुल गांधी पर ये जो आरोप लगा ये अदालत तक पहुँच गया, जिस पर अब अदालत का फैसला आया है। राहुल गांधी को कोर्ट की तरफ से दो साल की सजा सुनाई गई, मगर तुरंत ही उन्हें इस पूरे मामले में बेल भी मिल गई। ये भी बताया जा रहा है, बताया ये भी जा रहा है दोस्तों कि जब जमानत मिलने के बाद राहुल गांधी सेशन कोर्ट से बाहर निकले तो वहाँ मोदी मोदी के नारे लगाए गए। जी हाँ दोस्तों, मोदी मोदी के नारे कोर्ट के बाहर लगाए गए। एबीपी के ट्वीट के मुताबिक, जो कि इस वक्त आपकी स्क्रीन पर भी हम आपको दिखा रहे हैं, एबीपी के ट्वीट के मुताबिक जब राहुल गांधी बाहर निकले तो ये नारेबाजी हुई है और ये नारेबाजी सभी मीडिया कर्मियों के सामने, राहुल गांधी के सामने, साथ ही वकील, राहुल गांधी के जो वकील थे उन सभी के सामने ये नारेबाजी की गई है। इसके अलावा दोस्तों कोर्ट में जो हुआ वो भी आपकी जानकारी में होना चाहिए, तो उसकी भी थोड़ी बहुत जानकारी आपको दे देते हैं। राहुल गांधी ने कोर्ट में जज से कहा कि मेरा इरादा गलत नहीं था। सजा सुनाए जाने से पहले राहुल गांधी के वकील ने जज से अपील की कि उनके बयान से किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुँचा है, ऐसे में इस मामले में कम से कम सजा सुनाई जाए। वकील ने यह भी बताया कि दो साल की सजा सुनाई गई, उन्हें जमानत भी मिल गई है, वो इस फैसले के खिलाफ ऊपरी अदालत भी जा सकते हैं। यानी ये जो मामला सूरत कोर्ट में अभी तक था उसको चुनौती दी जा सकती है अब आगे के कोर्ट में। दोस्तों इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको हम आज तक की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर कहती है दोस्तों कि राहुल गांधी के इस मोदी सरनेम वाले बयान को लेकर बीजेपी के ही विधायक, जी हाँ दोस्तों, बीजेपी के ही विधायक और पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने उनके खिलाफ आपराधिक मानहानि का केस दर्ज कराया था। गुजरात की सूरत कोर्ट ने चार साल पुराने इस मामले में राहुल गांधी को दोषी ठहराया है। सबसे अहम बात यह बताई जा रही है यहाँ पर कि जो कार्यवाही हो रही थी, जब कोर्ट कार्यवाही कर रहा था या माननीय अदालत जो है, जब जज साहब अपना फैसला सुना रहे थे तो कार्यवाही के दौरान राहुल गांधी भी कोर्ट में मौजूद थे। उनके साथ साथ पार्टी के जितने दूसरे नेता हैं वो भी वहां मौजूद थे। अब क्योंकि इस पूरे मामले में राहुल गांधी दोषी करार दिए गए हैं तो बीजेपी साथ ही सत्ताधीन सरकार के मंत्रियों ने कोर्ट के फैसले पर अपनी अपनी राय देनी, अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं देनी शुरू कर दी है दोस्तों। कोर्ट के फैसले के बाद, कोर्ट के फैसले पर नहीं, कोर्ट के फैसले के बाद, और खासकर अपनी राय जो है राहुल गांधी पर देनी शुरू कर दी है। देश के कानून मंत्री किरण रिजिजू, जी हाँ दोस्तों, किरण रिजिजू ने यह कहा है कि राहुल गांधी जो बोलते हैं उससे सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही होता है। इससे कांग्रेस को तो नुकसान होता ही है, लेकिन इससे देश को भी नुकसान होता है। किरण रिजिजू ने आगे दावा भी किया कि कांग्रेस के नेताओं ने उनको ये बताया है कि राहुल गांधी जो बोलते हैं उसका खामियाजा पूरी पार्टी को झेलना पड़ता है, भुगतना पड़ता है। कांग्रेस ने कहा कि कांग्रेस कोर्ट का सम्मान करती है, अदालत का सम्मान करती है, राहुल गांधी कोर्ट में मौजूद रहेंगे। उन्होंने साफ कर दिया है कि कोर्ट जो भी फैसला दे हम उसका सम्मान करेंगे। जब पहले सुनवाई होने वाली थी दोस्तों तो अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और उसके बाद 23 मार्च की तारीख जो है वो दी गई थी। आज सुनवाई जब हुई तो इससे पहले सुनवाई से पहले कांग्रेस ने ये बात कही थी कि कोर्ट का हम सम्मान करते हैं और राहुल गांधी मौके पर मौजूद रहेंगे। राहुल गांधी इस सुनवाई के दौरान वहां पर कार्यवाही के दौरान मौजूद थे, यह अभी बताया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा, कांग्रेस की तरफ से यह भी कहा गया था कि हम अपने नेता का स्वागत करेंगे और अपना समर्थन देंगे। अलका लांबा ने ट्वीट किया है दोस्तों, इस वक्त आपकी स्क्रीन पर उनका ट्वीट है, लिखती है कि पूरी पूरी आ, पूरी की पूरी संघी जमात श्री राहुल गांधी जी की आवाज, जो कि देश के करोड़ों लोगों की आवाज है, संसद हो या सड़क पर दबाने के लिए उनके पीछे पड़ चुकी है। संसद में सदस्यता रद्द करने से लेकर अदालतों तक में जोर लगाया जा रहा है। अंत में जीत ईमानदारी और सच्चाई की होगी। तो जाहिर तौर पर इस वक्त ये जो पूरा मामला है दोस्तों बहुत बढ़ चुका है और बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि इस पूरे मामले पर सियासत जो है वो गरमानी शुरू हो गई है, तेज हो गई है। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।